Hello everyone, this is Tanu Chandel और इस वीडियो में हम लोग माइग्रेशन के बारे में पढ़ेंगे, जो कि एक सब टॉपिक है, जो चैप्टर नंबर टू है book one the world population. So जो लास्ट वीडियो थी उसमें हम लोगों ने पॉपुलेशन ग्रोथ के बारे में पढ़ा था और इस वीडियो में हम लोग माइग्रेशन के बारे में पढ़ेंगे। अगर आपको इस चैप्टर से related important questions and answers, specially one mark questions चाहिए और नोट्स भी चाहिए तो आप लोग मेरी blogsite विजिट कर सकते हो, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So let's start today's topic. तो सबसे पहले हम लोग माइग्रेशन की डेफिनेशन को देख लेते हैं कि आखिर ये माइग्रेशन का मतलब होता क्या है। तो माइग्रेशन का मतलब होता है movement of people from one place to another. So human migration involves the movement of people from one place to another. बहुत ही सिंपल सी डेफिनेशन है, इसमें कुछ खास नहीं है। आ, आप लोगों को ये भी पता होगा कि आप में से जो बहुत सारे बच्चे हैं आ, उनके जो दादा या परदादा या पापा होंगे वो गांव से जो है शहर माइग्रेट करके आए होंगे, क्योंकि इंडिया जब आज़ाद हुआ था तो इंडिया की मेजॉरिटी जो पॉपुलेशन थी वो कहाँ पे रहती थी, गांव में। एंड अगर आज आप देखो तो काफ़ी बड़ी पॉपुलेशन इंडिया की शहरों में रहती है। इसका मतलब लोग गांव से शहर की तरफ माइग्रेट कर रहे हैं। तो अब देखो ये तो समझ में आ गया कि माइग्रेशन क्या होता है, लोग एक जगह से दूसरी जगह मूव कर रहे हैं। बट क्वेश्चन ये आता है कि लोग माइग्रेट करते ही क्यों हैं, एक जगह से दूसरी जगह लोग जाते ही क्यों हैं। सो ये हम इस टॉपिक के अंदर पढ़ेंगे, which is factors responsible for migration. तो एक्चुअली में ये दो फैक्टर्स हैं, दो कैटेगरीज में इनको कैटेगराइज किया गया है। पहले आते हैं पुश फैक्टर्स एंड दूसरे आते हैं पुल फैक्टर्स। तो ये जो वर्ड है पुश, इसका मतलब ही हमें समझ में आ रहा है कि धक्का देना किसी चीज़ को, यानी कि ये फैक्टर थोड़े नेगेटिव से होंगे और ये किसी भी इंसान को धक्का देंगे उस रीजन से बाहर निकलने के लिए। पुल फैक्टर्स, पुल का मतलब क्या हो रहा है कि अपनी तरफ खींचना किसी को, राइट। तो ये फैक्टर्स थोड़े अच्छे होंगे एंड ये लोगों को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगे, राइट। समझने के लिए इस माइग्रेशन के फैक्टर्स को सबसे अच्छा एग्जाम्पल हम लोग ले सकते हैं सीरिया का। तो सीरिया पहले मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ कि देखो ये है हमारा वेस्ट एशिया का map, as you can see ये सऊदी अरेबिया है एंड यहाँ पे आप ये कंट्री देख सकते हो सीरिया। तो आप सभी लोगों ने एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के बारे में सुना होगा जिसका नाम है आईसिस, यानी कि Islamic State of Iraq and Syria. ये एक टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है और ये ऑर्गेनाइजेशन ऑपरेट करता है सीरिया के लगभग कुछ इस वाले हिस्से में एंड इराक के इस वाले हिस्से में। आज नहीं लेकिन कुछ टाइम पहले इसके पास बहुत बड़ा इलाका था सीरिया का और इराक का, राइट। तो ये जो इस्लामिक सॉरी ये जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है इसने सीरिया में बहुत ही बुरी तरीके से तबाही मचा रखी है, राइट। ये लोग क्या करते हैं, देखो ये बिल्डिंग्स भी देख सकते हो आप, बिल्डिंग्स यहाँ की बिल्कुल बुरी तरीके से तबाह हो चुकी हैं। इवन जो मॉस्क और जो भी मतलब रिलीजियस साइट्स होते हैं उन लोग उनको भी नहीं छोड़ते हैं ये लोग, एंड सब कुछ बिल्कुल बुरी तरीके से तबाह हो चुका है। गोलियों की आवाज़ लोगों के लिए एकदम आम है, ठीक, जो हर हर समय जो है बमबारी होती रहती है, सही है। और जो पूरी की पूरी की पूरी कंट्री की जो इकोनॉमी है, है ना, उसकी एकदम वॉट लगी पड़ी है, राइट। एम्प्लॉयमेंट नहीं है यहाँ पे, ठीक, और ना लोगों के पास तमीज़ से साफ़ पानी पहुँच पा रहा है, ना इलेक्ट्रिसिटी है इन लोगों के पास। तो यहाँ के जो लोग हैं, सीरिया के लोग, वो बहुत ही परेशान हो चुके हैं इन सब चीज़ों से। तो जो सीरिया के लोग हैं इन परेशानियों से राहत पाने के लिए क्या करते हैं, वो आसपास की कंट्री में माइग्रेट कर जाते हैं। जैसे कि सीरिया के आप बिल्कुल ऊपर देखोगे तो ये आपको टर्की नज़र आ रहा होगा, ये सीरिया है, ये टर्की है। तो सीरिया के बहुत सारे लोग क्या करते हैं, टर्की माइग्रेट कर जाते हैं। या फिर आपको यहाँ पे इजिप्ट भी दिख रहा होगा, इजिप्ट, तो कुछ लोग इजिप्ट में भी माइग्रेट कर जाते हैं। और मैं आपको वर्ल्ड मैप में दिखाऊं तो सीरिया से कुछ लोग जो हैं यहाँ पर यूरोप में भी माइग्रेट करते हैं। क्यों? पहले हम लोग देख लेते हैं कि ये लोग यहाँ से जा क्यों रहे हैं, पुश फैक्टर्स क्या हैं सीरिया के लोगों का माइग्रेट करने का। तो पुश फैक्टर्स में है, देखो मैंने आप लोगों को बताया था, पहली चीज़ सबसे बड़ा फैक्टर है इन लोगों के लिए पॉलिटिकल टर्मोइल, यानी कि मतलब बहुत उठक पटक सी चल रही है यहाँ पे सरकारों में, ठीक। कभी जो सीरिया की गवर्नमेंट है वो यहाँ पे कब्जा कर लेती है इस वाले इलाके में जो आईएसएस के कब्जे में है, ठीक, कभी आईएसएस कर लेता है। तो ये एक पॉलिटिकल टर्मोइल सा चल रहा है, राइट। फिर आप क्या देखोगे कि यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट की समस्या बहुत ज़्यादा है, लोगों के पास रोजगार नहीं है, लोग जॉब्स के लिए भी जो है दूसरे एरियाज़ में माइग्रेट कर रहे हैं। पुअर लिविंग कंडीशन है, देखो इतनी लड़ाई चल रही है यहाँ पे, तो ऑब्वियसली सोशल फैसिलिटीज़ का कैसे ध्यान रखा जाएगा। इसीलिए जो है यहाँ पे ना आपको साफ़ पानी मिलेगा, ठीक, पीने के लिए, ना आपको अच्छे घर मिलेंगे रहने के लिए, ना ही इलेक्ट्रिसिटी की जो है सुविधा है। सो दैट्स वाई लोग यहाँ से माइग्रेट कर रहे हैं। अनप्लीजेंट क्लाइमेट, देखो यहाँ सीरिया का क्लाइमेट भी कोई बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, आपको फ़ोटोज़ से भी समझ में आ रहा होगा। देखो क्या क्लाइमेट होगा यहाँ का, बहुत ख़राब क्लाइमेट है। सऊदी अरेबिया ये सारा रीजन, बहुत सारा पार्ट यहाँ का डेजर्ट ही तो है। सो, ये हो गए। अब देखो एक और जो मैं आपको सीरिया के एग्जाम्पल देके नहीं समझा सकती, वो आपको एक और पुश फैक्टर दिया हुआ है, वो है unpleasant climate. Sorry unpleasant climate नहीं, नेचुरल डिजास्टर्स। तो देखो कभी-कभी क्या होता है कि नेचुरल डिजास्टर्स की भी वजह से लोग एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट करते हैं। एग्जाम्पल लेती हूँ मैं इसको समझाने के लिए बांग्लादेश का। तो बांग्लादेश देखो ये इंडिया है एंड हमारा पड़ोसी देश है यहाँ पे बांग्लादेश। तो बांग्लादेश में क्या है, बहुत सारी फ्लड्स आती रहती हैं, फ्लड्स भी आती रहती हैं और यहाँ पे जो साइक्लोन्स हैं वो भी बहुत तबाही मचाते रहते हैं। इसलिए लोग इन सारी चीज़ों से परेशान होके इंडिया में माइग्रेट कर जाते हैं। आप लोगों को पता होगा कि बांग्लादेशी बांग्लादेशी जो इमिग्रेंट्स हैं इलीगल, उनकी बहुत बड़ी प्रॉब्लम है इंडिया में। तो ये क्यों माइग्रेट करके आ रहे हैं? क्योंकि नेचुरल डिजास्टर्स ने इनकी नाक में दम कर रखा है। फिर सोशियो इकोनॉमिक बैकवर्डनेस, अब देखो फिर से सीरिया के एग्जाम्पल पे आते हैं। तो सोशियो इकोनॉमिक बैकवर्डनेस, अब आप क्या सोच रहे हो कि सीरिया की सोसाइटी बहुत अच्छी होगी? जी नहीं, बहुत बहुत पिछड़ा हुआ समाज है यहाँ का। आज भी जो है जो औरतों को ये लोग इक्वल राइट्स नहीं देते हैं, राइट, इक्वल ट्रीटमेंट भी नहीं मिलता है और बुरका बुरका सिस्टम काफ़ी प्रेवलेंट है यहाँ पे। इकोनॉमी देखो, इकोनॉमी की तो मतलब बिल्कुल इकोनॉमी तो तहस नहस ही हुई पड़ी है यहाँ पे, कोई इकोनॉमी पे ध्यान नहीं है, बहुत ही मतलब ख़राब कंडीशन है इकोनॉमिकली इन लोगों की, ज़्यादा पैसा नहीं है यहाँ के लोगों के पास। फिर पुल फैक्टर्स पे आते हैं हम लोग। अच्छा, अब ये लोग सीरिया से निकल के टर्की, इजिप्ट, यूरोप जा रहे हैं, लेकिन क्यों? क्या ऐसे क्या ऐसे पुल फैक्टर्स हैं जो इनको अपनी तरफ खींच रहे हैं? ठीक, तो पहला देखो आप लोग, पहला आप लोगों को मिलेगा better living conditions, right, and peace and stability. जैसे सीरिया में बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़ा चल रहा है तो टर्की, इजिप्ट, यूरोपियन कंट्रीज़ में इन लोगों को शांति मिलेगी, एक पीस और स्टेबिलिटी भरा माहौल मिलेगा। और यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट की समस्या है तो इन लोगों को टर्की वगैरह में जाके जॉब्स मिलेंगी, अच्छी लिविंग कंडीशंस होंगी, राइट, पानी की सुविधा होगी अच्छी, बिजली की सुविधा होगी एंड मच मोर। फिर security of life life and property, देखो ये बहुत सिंपल सी बात है, कोई बहुत बड़ा लॉजिक नहीं है। ऑब्वियसली जो टर्की में क्राइम रेट होगा या इजिप्ट में जो क्राइम रेट होगा वो सीरिया से तो कम ही होगा। यहाँ पर मार काट कम होगी, चोर उचक्के कम होंगे, तो इन लोगों को ज़्यादा सिक्योर महसूस होगा अपनी लाइफ और प्रॉपर्टी को लेके। और प्लेजेंट क्लाइमेट, देखो यूरोप का क्लाइमेट जो है कुछ कंट्रीज़ का बहुत ही अच्छा है, बहुत प्लेजेंट है। सो, वैसे ये जो प्लेजेंट क्लाइमेट वाला जो फैक्टर है ये और भी बहुत सारी जगहों पर अवेलेबल हो सक, अप्लाई हो सकता है, क्योंकि कुछ रीजन्स वर्ल्ड के ऐसे हैं जहाँ का क्लाइमेट बहुत ही ख़राब है और लोग अच्छे क्लाइमेट की तलाश में जो है दूसरे एरियाज़ में रहने के लिए जाते हैं। तो ये हो गए फैक्टर्स। अब जो हमारा नेक्स्ट टॉपिक है वो है कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स दे रखे हैं आप लोगों की बुक में, जैसे कि place of origin and place of destination. तो प्लेस ऑफ ओरिजिन और डेस्टिनेशन को समझने के लिए आ, हम लोग एक एग्जांपल लेते हैं। मान लो कि आप लोग ये बहुत, ये जो चीज़ है बहुत अच्छे से जानते होंगे कि इंडिया के जो बहुत सारे सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स हैं, राइट, वो यूएसए माइग्रेट कर जाते हैं। क्यों? क्योंकि ऑब्वियसली यूएसए में उन्हें बेहतर मतलब लिविंग कंडीशंस मिलती हैं और उसी जॉब के यूएसए में उन्हें ज़्यादा पैसे भी मिलते हैं, तो लोग यूएसए माइग्रेट कर जाते हैं इंडिया से, स्पेशली जो सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स हैं। अब देखो समझ लो कि आप माइग्रेट कर रहे हो इंडिया से यूएसए, तो आपके लिए जो प्लेस ऑफ ओरिजिन होगा वो होगा इंडिया। क्यों? क्योंकि आप इंडिया से माइग्रेट कर रहे हो, राइट, तो इंडिया हो जाएगा आपके लिए प्लेस ऑफ ओरिजिन।
और यूएसए को माइग्रेट कर रहे हो, राइट, यूएसए में जा रहे हो आप, तो यूएसए हो जाएगा आपके लिए प्लेस ऑफ डेस्टिनेशन। बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। अब एक और कॉन्सेप्ट जुड़ जाता है इसमें, वो ये है कि जो प्लेस ऑफ ओरिजिन है उसमें पॉपुलेशन डिक्रीज हो जाएगी। ऑब्वियसली अगर आप इंडिया से यूएसए माइग्रेट करें तो इंडिया की जो पॉपुलेशन है वो एक पर्सन से कम हो गई, एंड आप यूएसए में माइग्रेट किए, मतलब आप यूएसए में पहुँच गए, तो ऑब्वियसली जो यूएसए की पॉपुलेशन है वो एक पर्सन से बढ़ जाएगी। सो यही लिखा हुआ है, जो प्लेस ऑफ ओरिजिन है उसमें पॉपुलेशन डिक्रीज हो जाएगी और जो प्लेस ऑफ डेस्टिनेशन है उसमें पॉपुलेशन इंक्रीज हो जाएगी। ठीक, एक बार डेफिनेशन भी पढ़ लेते हैं। The place people move to, sorry, the place people move from आएगा यहाँ पे, is called the place of origin and the place people move to is called the place of destination. अभी अभी हम लोगों ने पढ़ा है इसको अच्छे से। फिर ये दो और इम्पॉर्टेंट टर्म्स हैं, इमिग्रेंट एंड एमिग्रेंट। अब देखो, आप इंडिया से यूएसए में माइग्रेट कर रहे हो, मतलब आप इंडिया से बाहर जा रहे हो, तो इंडिया के लिए आप क्या हो जाओगे, एमिग्रेंट, राइट। इंडिया के लिए आप एमिग्रेंट हो जाओगे। Migrants who move out of a place are called emigrant. आप इंडिया से मूव कर रहे हो, इंडिया से बाहर जा रहे हो, इसलिए आप इंडिया के लिए हो गए एमिग्रेंट। और यूएसए में जा रहे हो आप, तो यूएसए के लिए हो गए आप immigrant. Migrants who move into a new place और आर कॉल्ड इमिग्रेंट, राइट। बहुत बहुत ही सिंपल से टर्म्स हैं ये, कुछ खास टफ चीज़ नहीं है इसमें। फिर कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट्स दिए हुए हैं माइग्रेशन से रिलेटेड, वो ये है कि माइग्रेशन परमानेंट भी हो सकता है, टेम्परेरी भी हो सकता है और सीजनल भी हो सकता है। समझते हैं, देखो परमानेंट, मान लो आप इंडिया से यूएसए माइग्रेट कर गए, मतलब ये दिमाग में रख के कि अब मैं जो है भारत कभी वापस लौट के नहीं आऊँगा और मैं परमानेंटली यूएसए में ही रहने वाला हूँ, तो वो माइग्रेंट हो जाए, वो माइग्रेशन हो जाएगा आपका परमानेंट माइग्रेशन। या फिर हो सकता है आपके दिमाग में कुछ ऐसा हो कि मैं यूएसए जाऊँगा, जॉब करूँगा, थोड़े टाइम तक वहाँ रहूँगा, पैसे वैसे कमाऊँगा और फिर से वापस जो है इंडिया आ जाऊँगा, तो वो जो माइग्रेशन होगा वो होगा टेम्परेरी। फिर कुछ माइग्रेशन जो होते हैं वो सीजनल भी होते हैं, यानी कि इसको समझने के लिए इंडिया के एग्रीकल्चर का आप एग्जाम्पल ले सकते हो। आप लोगों को पता होगा कि भारत का जो एग्रीकल्चर है वो किसानों को पूरे साल जॉब नहीं देता, ठीक। साल का बहुत सारा पार्ट ऐसा होता है जब किसान जो है वो खाली बैठे होते हैं, तो उस टाइम को यूटिलाइज करने के लिए आ, कुछ किसान जो होते हैं वो मे बी शहरों में जा सकते हैं, ठीक, थोड़ा बहुत पैसा कमाने के लिए, क्योंकि उस टाइम पे तो काम नहीं है, गाँव में तो पैसा भी नहीं मिलेगा। तो इस माइग्रेशन को हम लोग सीजनल माइग्रेशन बोल सकते हैं।
फिर एक और चीज़ दी हुई है कि जो माइग्रेशन है वो रूरल टू रूरल हो सकता है, रूरल टू अर्बन हो सकता है, अर्बन टू अर्बन हो सकता है और अर्बन टू रूरल भी हो सकता है। समझते हैं एक एक चीज़ को। तो urban to rural to rural migration कब होगा, ठीक, ये आपको देखने को मिलेगा फीमेल्स के केस में, राइट। होगा क्या कि मान लो कोई एक गांव की लड़की है और उस गांव की लड़की की शादी दूसरे गांव में हो गई, राइट। तो इस केस में क्या हो गया भाई, जब शादी होगी तो आप लोगों को पता है इंडिया में क्या है, इंडिया में पेट्री लोकल सिस्टम है, तो जो फीमेल है वो अपने घर से जो है अपने हस्बैंड के घर जो है मूव कर जाएगी। तो ये यहाँ पर क्या होगा, रूरल टू रूरल माइग्रेशन। फिर दूसरा जो दिया हुआ है वो है रूरल टू अर्बन। ये आपको देखने को मिलेगा मेल्स के केस में। क्या होता है कि जो आ, होता क्या है कि जो रूरल एरियाज़ के मेल्स हैं वो जॉब्स की तलाश में, ठीक, क्या करते हैं, अर्बन एरियाज़ की तरफ माइग्रेट कर जाते हैं, सही। फिर कभी-कभी अर्बन टू अर्बन माइग्रेशन भी होगा, यानी कि एक शहर से दूसरे शहर में लोग माइग्रेट कर रहे हैं, ये भी आपको देखने को मिल सकता है। लेट सपोज के आप जो हो लखनऊ के मतलब एक रेजिडेंट हो और आपको मे बी एक सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग सॉफ्टवेयर इंजीनियर की जॉब मिल गई है बेंगलुरु में। आप लोग जानते हो कि ये जो बेंगलुरु है ये इंडिया का आईटी हब है, तो आप क्या करोगे, आप लखनऊ से बेंगलुरु माइग्रेट कर जाओगे, तो आप अर्बन एरिया से दूसरे अर्बन एरिया में ही तो माइग्रेट कर रहे हो। सो इस तरीके के माइग्रेशन को हम लोग बोलेंगे अर्बन टू अर्बन। अब एक बिल्कुल अजीब केस भी मिलेगा आपको, वो ये है कि अर्बन टू रूरल एरियाज में भी जो है लोग माइग्रेट करेंगे, यानी कि शहरों से गांव की तरफ आ रहे हैं। अब देखो ये कब होगा, कभी-कभी क्या होता है कि जब लोग थोड़े बूढ़े होने चालू हो जाते हैं तो आप लोग को पता है शहर की जो ज़िंदगी होती है, मतलब ये काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स का सोर्स भी है। लाइक जो अर्बन एरियाज़ हैं उनमें आपको बहुत पोल्यूशन मिलेगा, राइट, हवा बिल्कुल भी साफ़ नहीं होती, पानी भी इतना प्योर नहीं मिलेगा, ठीक। और क्या होता है जो घर होते हैं वो भी काफ़ी छोटे-छोटे होते हैं, बहुत कंजेस्टेड लिविंग कंडीशंस होती हैं। तो इन सारी ही चीज़ों से बचने के लिए लोग रूरल एरियाज़ में आना पसंद करते हैं। रूरल एरियाज़ में आपको रिलेटिवली साफ़ एनवायरनमेंट मिलेगा, पानी भी साफ़ मिलेगा और घर भी बड़े-बड़े होंगे। तो ये भी एक केस होता है अर्बन टू रूरल माइग्रेशन का। तो ये था माइग्रेशन टॉपिक। <clears throat> अगर आपको अगेन इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस चाहिए तो आप जो है मेरी blogsite विजिट कर सकते हो। So thank you and have a great day.